नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिकल टेक्निक में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो का टॉपिक ये है कि न्यूट्रल के अंदर Phase आ रहा है। देखिए दोस्तों, न्यूट्रल के अंदर Phase आ रहा है, इसका मतलब ये होता है कि या तो आपके जो Neutral वायर है, देखिए दोस्तों इस स्विच बोर्ड को मैं उल्टा कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, इसके अंदर क्या हो रहा है कि ये जो Neutral वायर है, ये हम लगभग आप इलेक्ट्रिशियन हो तो आपको मालूम ही होगा, जो काला वायर होता है वो Neutral वायर किया जाता है और जो लाल वायर है वो फेस वायर किया जाता है। लेकिन आपके प्रॉब्लम क्या हो रही है कि Neutral वायर है, यानी कि ये हमारा Neutral वायर है, उसके अंदर Phase आ रहा है, जबकि जो फेस वायर है, ये आपका फेस वायर है, उसके अंदर Phase नहीं आ रहा है। तो फिर इसको हम सही कैसे करेंगे? आज का टॉपिक तो ये है कि Neutral के अंदर Phase आ रहा था, इसको सही कैसे करेंगे। लेकिन कभी-कभी प्रॉब्लम ये भी हो जाती है कि जो फेस वायर है इसके अंदर तो Phase आता ही है, लेकिन जो Neutral वायर है उसके अंदर भी Phase आता है, यानी कि ये सॉकेट है उसके दोनों साइड Phase आने लगता है। तो फिर इसको हम सही कैसे करेंगे? तो इसका मैंने वीडियो पहले बनाया हुआ है, वो वीडियो आपने नहीं देखा तो इस वीडियो के एंड स्क्रीन में आपको वीडियो मिल जाएगा, वहां जाके जरूर देखिएगा। तो देखिए दोस्तों, आज का इस वीडियो का टॉपिक ये है कि Neutral वायर के अंदर Phase आ रहा है। देखिए दोस्तों, Neutral वायर के अंदर Phase आता है तो फिर बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, यानी कि ये मैं एक बार चेक करके आपको इसको अंदर पावर देके देखता हूँ। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों इसके अंदर मैंने पावर दे दिया है, मैंने पहले उल्टा ही इसके अंदर पावर, जो ये चक्री वाला बोर्ड है इसके अंदर से पावर दे दिया, यानी पहले उल्टा किया फिर आपको दिखाया, यानी कि कभी-कभी प्रॉब्लम होती है इसलिए आपको पहले उल्टा करके दिखा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो Neutral वायर है इसके अंदर देखिए आपको टेस्टर है जो ग्लो करता हुआ दिखेगा, ये देखिए दोस्तों। और ये फेस वायर है, इसके अंदर आपको टेस्टर जलता हुआ नहीं दिखेगा। और जो ये बल्ब है जो Neutral के अंदर Phase आता है तभी भी जो देखिए दोस्तों इंडिकेटर जल रहा है, और मैं बल्ब को चालू करूंगा तभी बल्ब भी जलेगा। देखिए दोस्तों, ये बल्ब जल गया, यानी कि हमारा जो Phase neutral है वो तो सही है, यानी पावर सही मिल रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि प्रॉब्लम जो होती है वो ये होती है कि जो इसके अंदर जैसे कि मैंने इस बल्ब का स्विच तो बंद कर दिया, लेकिन हम जब टेस्टर से चेक करेंगे तो देखिए दोस्तों इसके अंदर Phase बताएगा, ये Phase बता रहा है, जो टेस्टर आपको दिख रहा होगा ग्लो करता है। देखिए दोस्तों अभी आपको सही बताएगा। और जो सॉकेट है उसका स्विच भी मैंने बंद कर दिया, ये भी चालू है। तो अभी देखिए दोस्तों ये करंट आ रहा है, लेकिन इसको मैं बंद करूंगा तभी भी ये जो है पावर दिखाएगा, यानी कि ये देखिए दोस्तों पावर इसका दिखा रहा है। ये इंडिकेटर बंद हो गया, इसको मैं चालू करता हूँ। देखिए दोस्तों वायर हिल गया था। देखिए दोस्तों अभी क्या हो रहा है कि ये इसके अंदर पावर बता रहा है और इसके अंदर नहीं बता रहा है, यानी कि इसके अंदर भी हम बल्ब पंखा कोई भी डालेंगे तो काम तो करेगा, लेकिन स्विच बंद करने पर भी पावर रहेगा। ये प्रॉब्लम होती है जो Neutral वायर है उसके अंदर Phase आने का। देखिए दोस्तों, यदि इसके अंदर Phase आता तो हम स्विच बंद करते हैं, यानी कि ये इसका बल्ब का वायर है, ये ऊपर लगा हुआ है, तो इधर Phase आ रहा है तो इसको बंद करते तो डायरेक्ट इसका पावर कट जाता।
और जो यानी कि न्यूट्रल के अंदर फेस आया था, ये तो प्रॉब्लम होती ही है कि स्विच बंद करने पर भी उसका जो करंट आता है, लेकिन जो ये वायर है, ये देखिए दोस्तों, ये जो वायर है इसका रिटर्न घूम के भी इस साइड भी बताएगा, यानी कि ये आपका जो ऑफ का वायर है इसके अंदर भी बताएगा। और इसको चालू करेंगे तो ये इधर से कट जाएगा, क्योंकि इसको न्यूट्रल यहाँ से जो न्यूट्रल इधर से इधर ट्रांसफर हो जाएगा, लेकिन स्विच को बंद करेंगे तो ये पावर रिटर्न इधर आएगा। तो फिर इससे जो इलेक्ट्रिशियन है उसको काम करने में बहुत दिक्कत आती है, यानी कि फेस इसका आता ही रहता है। तो फिर उसको सही कैसे करेंगे? सही करने के लिए आपको यदि आपके एक बोर्ड में प्रॉब्लम है, यानी कि किसी एक बोर्ड में प्रॉब्लम है तो, तो आपको क्या करना है कि जो ये काला वाला वायर है, न्यूट्रल वायर, उसको इसकी जगह आपको फेस वायर जहाँ पर डालना है। फेस वायर डाला हुआ है, यानी कि इधर भी डालेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि ये सभी कॉमन ही है, यानी कि आपके घर में जैसा बोर्ड हो ऐसा आपको डालना है। तो फिर फेस वायर स्विच के अंदर ही डलता है, तो फिर स्विच के अंदर आपको जो ये न्यूट्रल है वो इसके अंदर डालना है और ये इधर से फेज आपको उठा के इस साइड डालना है, तो वो सही हो जाएगा। लेकिन घर के अंदर जितने भी सभी बोर्ड लगे हुए हैं सभी के अंदर ऐसी प्रॉब्लम हो रही है, तो आपको क्या करना है कि जो एमसीबी होती है या फिर जो इंडिकेटर वाला मेन स्विच होता है, जो मेन स्विच होता है वो आपके लगा हुआ है, तो क्या करना है कि इनपुट है उसको तो ऐसे ही रहने देने का है, और जो एमसीबी है वो ऐसे ट्रिप करनी है, फिर जो ऊपर है वो इधर से इधर कर देना और इधर से इधर कर देना, यानी कि ऐसे वायर डाले हुए तो फिर इसको घुमा के ऐसे कर देना है, तो जो आपके घर में जो प्रॉब्लम हो रही है वो सभी सही हो जाएगी। और यदि आपके दोनों साइड फेस आ रहा है, सभी जगह फेस आ रहा है, तो फिर आपको जो ये वीडियो है यानी कि जो एंड स्क्रीन में वीडियो आएगी उसको जरूर देखिएगा, तो आपको समझ में आ जाएगा। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।